Good morning children. Welcome to the Sun Public School online classes. So today we will read about our English grammar book chapter 6. Chapter 6 name countable and uncountable. Countable means जिन्हें गिना जा सकता है एंड अनकाउंटेबल मीन्स जिन्हें नहीं गिना जा सकता, यानी गणनीय और अगणनीय। तो वर्ड हमारे आसपास ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो होती है जिसे हम कुछ को तो हम गिन सकते हैं और कुछ को हम नहीं गिन सकते, जो कि हमें भी पता है। तो आज उन्हीं चीज़ों के बारे में, उन्हीं वस्तुओं के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। So let start our chapter countable and uncountable. All the nouns that can be numerically counted are called uncount sorry countable nouns. All the nouns यानी वे सभी संज्ञाएँ दैट कैन बी नंबरिकली यानी जिन्हें संख्या अनुसार काउंटेड जिन्हें हम गिन सकते हैं, आर कॉल्ड काउंटेबल नाउन्स, उन्हें हम काउंटेबल यानी गणनीय संज्ञाएं उन्हें हम कहेंगे। For example boy, man, toy etcetera, यानी बॉय यानी एक लड़के को हम गिन सकते हैं, मैन यानी आदमी को हम गिन सकते हैं, खिलौनों को हम गिन सकते हैं, और भी काफ़ी चीज़ें होती हैं जिन्हें हम गिन सकते हैं। All the nouns that can not be numerically counted are called uncountable, यानी वे सारी संज्ञा हैं जिसे हम संख्या अनुसार नहीं गिन सकते, उसे हम कहते हैं अनकाउंटेबल नाउन यानी अगणनीय संज्ञा। लाइक फॉर एग्जाम्पल शुगर, आप शुगर यानी आप चीनी को नहीं गिन सकते हैं। ऑयल, आप तेल को भी नहीं गिन सकते हैं। वाटर, आप पानी को भी नहीं गिन सकते। क्या आपने कभी पानी को गिना है कि एक पानी इतना होता है, इतना होता है? नहीं। ऑयल को नहीं, हम तेल को भी नहीं गिन सकते, वन टू थ्री फोर ऐसे गिन सकते हो आप ऑयल को नहीं। हम शुगर को भी नहीं गिन सकते, इसलिए इन चीज़ों को हम कहेंगे अनकाउंटेबल नाउन, यानी गणनीय संज्ञाएं जिन्हें हम गिन सकते हैं उन्हें हम कहेंगे काउंटेबल नाउन्स, और जिन्हें हम नहीं गिन सकते, जिन्हें हम काउंट नहीं कर सकते हैं, उन्हें हम कहेंगे अनकाउंटेबल नाउन्स। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, तो उसके द्वारा हम यहाँ पर अच्छे से समझते हैं। Practice time. Look at the pictures given below and circle the things you can count. आपको इन पिक्चर्स को देखना है और उन चीज़ों पे सर्कल बनाना है जिसे आप काउंट कर सकते हो। Book, hair, pen, sugar, oil, boys. तो अब जिन चीज़ों का आप यहाँ पर काउंट कर सकते हैं उन पे आपको सर्कल बनाना है, जिन्हें आप काउंट नहीं कर कर सकते हो उन्हें आपको ऐसे ही छोड़ देना है। We found that there are three books. हमने यहाँ पर पाया, आ, हम इसे कंटिन्यू कर रहे हैं। आ, इसमें काउंटेबल चीज़ पर हम यहाँ पर सर्कल बना रहे हैं जिन्हें हम काउंट कर सकते हैं। तो हम बॉयज़ को काउंट कर सकते हैं, हम बुक्स को काउंट कर सकते हैं, हम पेन को काउंट कर सकते हैं। तो we found that three are three books, sorry we found that there are three books. हमने यहाँ पर पाया कि यहाँ पर तीन बुक्स हैं। टू पेन्स, दो पेन है, एंड फोर बॉयज़, और यहाँ पर फोर बॉयज़ हैं।
इन द एबो पिक्चर्स यानी इन ऊपर दी गई पिक्चर्स में हमने ये सब चीज़ें नोटिस की है कि यहाँ पर थ्री बुक्स है टू पेन है और फोर बॉयज़ है। Rest of things like sugar और बची हुई चीज़ें जैसे चीनी oil and hair can not be counted हम इन्हें काउंटेड नहीं कर सकते। हमने इन, हमें कैसे पता चला कि ये बुक पेन कितने हैं? क्योंकि हम इन्हें काउंट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे काउंट करके बताया थ्री बुक है one two three two pen है वन टू और फोर बॉयज़ है वन टू थ्री फोर तो हमने इन्हें काउंट करके ये पता लगा लिया कि थ्री बुक्स है टू पेन और फोर बॉयज़ है। बट बाकी जो बची हुई चीज़ों को हम काउंट नहीं कर पाए, ना तो हम शुगर को काउंट कर सकते हैं, ना आप हेयर को काउंट कर सकते हो, ना ही आप ऑयल को काउंट कर सकते हो। तो countable noun have their own plural forms. Countable जो नाउन होते हैं उनके पास अपने प्लूरल फॉर्म्स यानी हम उन्हें प्लूरल में भी बदल सकते हैं। They can be used as singular and plural in a sentence. वह सेंटेंस यानी वाक्यों में वह सिंगुलर और प्लूरल दोनों रूप में वह यूज़ की जा सकती है। कैसे? For example give me a toy, मुझे एक खिलौना दो। Give me a toys, sorry give me toys, मुझे खिलौने दो। तो आप यहाँ पे बहुत अच्छे से समझ गए होंगे कि ये यहाँ पर बात हो रही है कि जो काउंटेबल चीज़ें यानी जिन चीज़ों को हम गिन सकते हैं उन्हें हम प्लूरल और सिंगुलर दोनों में उन्हें बदल सकते हैं। उसके विपरीत ए और an can be use before countable nouns, और ए और एन जो कि आर्टिकल्स हैं कैन बी यूज, उनका यूज होता है बिफोर काउंटेबल नाउन, यानी उनका यूज हम काउंटेबल नाउन से पहले कर सकते हैं इफ दे आर सिंगुलर, यदि वे सिंगुलर हो। Some is use before a countable noun, कुछ का यूज हम काउंटेबल नाउन के पहले करते हैं। When the quantity of the countable noun is not known, जब हमें उस काउंटेबल नाउन की क्वांटिटी पता नहीं हो। For example a boy is waiting for you, यानी एक a boy is waiting for you, एक यानी एक लड़का आपका इंतजार कर रहा है। Some boys are waiting for you, कुछ लड़के आपका इंतजार कर रहे हैं। तो आप जब आपको क्वांटिटी पता होती है तब तो आप ए और एन का यूज़ कर सकते हो, बट जब आपको क्वांटिटी पता नहीं होती तो आप ए और एन का यूज़ वहाँ पर नहीं कर सकते। जैसे हमने यहाँ का यहाँ पर ए का यूज़ किया क्यों? क्योंकि हमें पता था बॉय इज़ वेटिंग फॉर यानी एक लड़का आपका इंतजार कर रहा है, बट यहाँ पे सम ये कोई आर्टिकल नहीं है, boys are waiting for you, कुछ लड़के आपका इंतजार कर रहे हैं। We use any if the statement, हम एनी का यूज़ कर सकते हैं इफ़ द स्टेटमेंट सेज, यानी जब कोई स्टेटमेंट ये कहता है दैट कि there is no quantity of a particular countable noun, यानी यहाँ पर कोई पार्टिकुलर नाउन की क्वांटिटी नहीं आपको दी गई है, या वो कित क्वांटिटी मीन्स वो कितना है वो आपको नहीं पता हो, तो आप वहाँ यूज़ करेंगे एनी का। Like for example there is not any boy waiting for you, यहाँ पर कोई लड़का आपका इंतज़ार नहीं कर रहा है, तो आपको पता नहीं है कि वो कितने हैं, एनी कोई भी हो सकता है, कितना हो सकता है, वो आपको यहाँ पर क्वांटिटी नहीं पता है, वहाँ आप एनी का यूज़ करते हैं। ऐसे समय में हम यूज़ करते हैं एनी का।
फोर्थ वाला पॉइंट है यूज ऑफ सम। आप सम एंड एनी, जब आप सम एंड एनी का यूज़ करेंगे remain same for uncountable noun, यानी आप उन चीज़ों के लिए सेम सम और एनी का यूज़ करेंगे जो कि अनकाउंटेबल हो, ये अनकाउंटेबल नाउन हो, यानी जो अन अगणनीय संख्या हो, जिसे आप गिन नहीं सकते, ऐसी जगह पर आप किस चीज़ का यूज़ करेंगे, सम और एनी का। For example give me some tea to drink, मुझे कुछ चाय दीजिए पीने के लिए, आप चाय को नहीं गिन सकते हो। Give me some tea to drink, मुझे पीने के लिए कुछ चाय दीजिए, तो आप चाय की क्वांटिटी यहाँ नहीं बता सकते, उसे गिन नहीं सकते आप, तो सम है, इसलिए हमने यहाँ यूज़ किया सम, यानी मुझे कुछ चाय पीने के लिए दीजिए। There is not any tea in the kettle, kettle में कोई टी नहीं है। तो हमने जब हमें उस चीज़ की क्वांटिटी नहीं पता होती, जब हम उन्हें गिन नहीं सकते, आप टी को नहीं गिन सकते, इसलिए हम वहाँ हम यूज़ करेंगे सम और एनी का। Uncountable nouns can not be change to plural form. और एक और बात यहाँ पर है कि जो अनकाउंटेबल नाउन होती है उन्हें आप प्लूरल में नहीं बदल सकते हैं। क्यों नहीं बदल सकते हैं? क्योंकि आप उन्हें गिन नहीं सकते, और जिन चीज़ों को हम गिन नहीं सकते उन्हें हम प्लूरल में नहीं बदल सकते हैं। For example there is some oil in the pan, यानी पेन में कुछ ऑयल है। अब ऑयल है यहाँ पर, ये एक अनकाउंटेबल नाउन है, आप इसे नहीं काउंट कर सकते हैं और आप इसे प्लूरल में भी नहीं बदल सकते। ऑयल ऑयल होता है, आप उसे कैसे प्लूरल में बदलोगे, क्या हम गिन नहीं सकते हम इसे, इसलिए। अब ये आपको ये राइट है, ठीक है। There is some oil in the pan, यहाँ पर पेन में कुछ तेल है। There are some oils in the pan, तेले क्या बोलेंगे आप इसे, there are some oils in the pan, क्या पेन में कुछ तेले हैं? <laughs> नहीं, ये रॉन्ग है। तो यहाँ पर आपको जो फाइव वाला पॉइंट है उसमें ये बताया गया है कि आप अनकाउंटेबल नाउन को प्लूरल में चेंज नहीं कर सकते। सिक्स वाला पॉइंट है मटेरियल्स लाइक गोल्ड। अब मटेरियल्स लाइक गोल्ड यानी सोना, सिल्वर यानी चांदी, cotton, steel, milk, coffee, tea etcetera are all uncountable nouns, यानी ये सारी चीज़ें अनकाउंटेबल नाउन्स में आती है, यानी आप इन्हें नहीं गिन सकते। आप सोने को नहीं गिन सकते, कितना सोना, एक दो तीन नहीं, क्योंकि एक मटेरियल है ये। सिल्वर को हम नहीं काउंट कर सकते, कॉटन को हम नहीं काउंट कर सकते, स्टील को हम काउंट नहीं कर सकते, मिल्क को हम काउंट नहीं कर सकते, कॉफ़ी को हम काउंट नहीं कर सकते, टी को भी हम काउंट नहीं कर सकते। तो ये सारी जो चीज़ें हैं हम इन्हें काउंट नहीं कर सकते, इसलिए हम इन्हें अनकाउंटेबल नाउन कहेंगे। तो इस लेसन में मैं आपको वन वर्ड में, छोटे शब्दों में या इजी गोइंग वे में आपको समझाऊं तो हमने हमारे आज के लेसन में काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल चीज़ें पढ़ी कि किन चीज़ों को हम काउंट कर सकते हैं और किन चीज़ों को हम काउंट नहीं कर सकते हैं, और जिन चीज़ों को हम काउंट कर सकते हैं उन्हें हम सिंगुलर और प्लूरल दोनों में बदल सकते हैं, लेकिन जिन चीज़ों को हम काउंट नहीं कर सकते उन्हें हम प्लूरल में नहीं बदल सकते हैं। काउंटेबल चीज़ें वो होती है जिन्हें हम गिन सकते हैं और अनकाउंटेबल चीज़ें वो होती है जिन्हें हम नहीं गिन सकते।
तो ये सारी चीज़ें आज हमने हमारे इस चैप्टर में रीड की है कि किस प्रकार हमने ये पॉइंट भी रीड किए हैं कि किस प्रकार हमें अनकाउंटेबल नाउन में एनी और हम सम का यूज़ कर सकते हैं, जिन्हें हम गिन नहीं सकते उन सेंटेंस में, और किस प्रकार हम जिन चीज़ों को काउंट नहीं कर सकते उन्हें हम प्लूरल में भी चेंज नहीं कर सकते और किन किन चीज़ों को हम काउंट कर सकते हैं और किन किन चीज़ों को हम काउंट नहीं कर सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हमने आज पढ़ा। I hope आपको आज का चैप्टर समझ में आया होगा। So thank you so much, take care.